नमस्कार साथियों, मैं Sandeep Nokhwal H B N twenty four news में आप सभी का स्वागत करता हूं। अभी देख सकते हैं आर्मी की टीम जो है बोट में सवार होकर घरों तक, ढाणियों तक राहत सामग्री पहुंचाने के लिए निकल चुकी है। और यह वीडियो में आप देख सकते हैं, मैं कैमरामैन से कहूँगा कि जूम करके दिखा दें। और लगातार जो है आर्मी यहाँ पर प्रशासन के सहयोग के साथ लगातार लोगों की सहायता कर रही है। लगातार लोगों तक जो है राहत सामग्री व सामान पहुँचाने की यहाँ पर जो है प्रयास किए जा रहे हैं और हर प्रकार से सहायता मिल रही है। जैसे कि जो है आर्मी से भाई साहब ने बताया भी था कि हम लगातार कोशिश कर रहे हैं, लोगों को अलर्ट भी कर रहे हैं। और ये देख सकते हैं कि बोट के अंदर सवार होकर जो है आर्मी की टीम यहाँ पर निकल चुकी है, जो लोगों तक लगातार जो है यहाँ पर प्रशासन की सहायता की जाए। जैसे कि जो है बाढ़ का पानी फतेहाबाद के बिल्कुल हाईवे तक, नेशनल हाईवे नाइन तक पहुँच चुका है। और आप देख सकते हैं किस प्रकार से कितनी मेहनत के साथ कितनी जो है यहाँ पर बोट को चला के, ये कोई इलेक्ट्रिक बोट नहीं है, ना ही तो कोई ये इंजन बोट है, लेकिन जो सिंपल बोट है किस प्रकार से मेहनत करके आर्मी लगातार लोगों तक पहुँच रही है, यह वीडियो में देख ही सकते हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। और पानी है जो समुंदर बन चुके हैं खेत, लगभग 10-10 फीट तक जो है पानी आ चुका है। घरों को तो आपने देखा ही होगा कि किस प्रकार से कितना नीचे तक जो है घर डूबे हुए हैं। और लगातार ये कोशिश भी हो रही है यहाँ पर आर्मी के द्वारा कि जितना ज़्यादा हो सके उतने लोगों को रेस्क्यू भी किया जाए और लोगों तक जो है सहायता पहुँचाई जाए। और ऐसी सहायता लगातार पिछले जो है दो या तीन दिनों से फतेहाबाद में जारी है। और पानी जो है देख सकते हैं नेशनल हाईवे नाइन के ऊपर तक आ चुका है और लगातार जो है जल स्तर बढ़ता जा रहा है। ऐसे में लोगों से यही अपील करेंगे कि अगर आप घरों में बने हुए हैं तो आर्मी का सहयोग करें, उनके साथ जो है आप रेस्क्यू होकर जो बाहर आएँ, क्योंकि घरों के अंदर खतरा अभी भी बना हुआ है। पानी या तो ऊपर जा सकता है या जो है पानी की वजह से मकानों के अंदर जो है दरारी दरार या परेशानी का सामना आपको करना पड़ सकता है। अभी मैं आपसे अलविदा लेना चाहूँगा। मैं संदीप नोखवाल, कैमरामैन सतपाल झंडा के साथ, आप देख रहे हैं H P N twenty four news. जय हिंद।